नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का all India Guruji YouTube channel पर। और इस वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं Railway NTPC परीक्षा के बारे में। तो रेलवे ने जो है वो यहाँ पर NTPC CBT 1 का रिजल्ट जारी कर दिया है, फुल रिजल्ट जारी कर दिया, जिसमें उन्होंने कट ऑफ मार्क्स बताए हैं, यहाँ पर आपके रोल नंबर बताए हैं जो बच्चे क्वालिफाई हुए हैं। साथ में यहाँ पर यदि हम बात करते हैं CBT-2 एग्जाम की डेट भी जो कि पहले ही बता दी गई थी, वो फिर से बता दी गई यहाँ पर, और सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ में बताऊंगा कि आप अपना रिजल्ट कैसे देख सकते हैं। तो यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर हमने गूगल क्रोम को ओपन किया। यहाँ पर आप सर्च करेंगे आपकी जो भी आरआरबी है, जिस भी आपने जोन से पेपर जो है वो फॉर्म भरा था, उसको आपको यहाँ पर जो है वो एंटर करना है। आप एंटर करेंगे, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर सिकंदराबाद एंटर कर दिया है, तो यहाँ पर जब आप देखोगे, यहाँ पर ओपन करेंगे आरआरबी सिकंदराबाद की लिंक, तो यहाँ पर वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद आप यहाँ पर साइड में देख सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ है click for update result for CBT 1 list of candidate shortlisted for C second stage CBT and cut off marks. इसको जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने एक पीडीएफ जो है वो ओपन हो जाएगी कुछ इस तरीके की। यहाँ पर आप देख सकते हो उन्होंने पूरा नोटिस दिया है जहां पर लिखा हुआ है फर्स्ट स्टेज सीबीटी एग्जाम जो है वो कंडक्ट हुआ था 28 दिसंबर 2020 से लेकर 31 जुलाई 2020 21 तक जो है वो यहाँ पर एग्जाम कंडक्ट हुआ। और इसके तहत जो बच्चे यहाँ पर शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं उनको यहाँ पर अलग-अलग पोस्ट के हिसाब से जो उन्होंने प्रेफरेंस दिए थे उसके हिसाब से यहाँ पर कट ऑफ लिस्ट जो है वो जारी की गई है। मैं आपको बता दूं, सभी जो पूरे NTPC जो एग्जाम हुआ था उसमें जितनी आरआरबी जो शामिल हुई थी उनकी अपनी अपनी वेबसाइट पर अलग-अलग रिजल्ट हैं, मतलब उनके खुद के जो उनके जो है वो आपको वहाँ पर रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और क्या अलग है वो अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। साथ में यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे दिया गया है कि separate second stage CBT shall be conducted for each of the seventh CPC level notified in, मतलब यहाँ पर यह दिया गया है कि जो सेकंड स्टेज का सीबीटी एग्जाम होगा जो कंडक्ट होगा उसमें अलग-अलग लेवल के पेपर अलग-अलग दिन होंगे। जैसे कि लेवल 2 का अलग होगा, लेवल 3 का अलग होगा, 4 का अलग होगा, 5 का अलग होगा, 6 का अलग होगा। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको बता दूं जो रिजल्ट यहाँ पर जारी किया गया है वो लेवल्स के हिसाब से जारी किया गया, जहाँ पर अलग-अलग लेवल में जो बहुत सारी पोस्ट है, पोस्ट के अकॉर्डिंग, लेवल के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है वो कट ऑफ लिस्ट जारी की गई है। मतलब कई बच्चे दो तीन तीन बार भी यहाँ पर क्वालिफाई हो गए हैं। जो यहाँ पर बोला गया था कि 20 गुना यहाँ पर बच्चों को सिलेक्ट किया जाएगा, ऐसा कहीं दिखता नहीं है। फिर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर लिखा है सेकंड स्टेज सीबीटी एग्जाम जो कि 14 से 18 तक होने वाला है। मतलब यहाँ पर सिंपल हमको देख सकते हैं 14 से 18 मात्र 4 से 5 दिन में जो पेपर हो रहा है इतने सारे बच्चों का, तो वो इसी के अकॉर्डिंग हो सकता है कि लेवल 2 का होगा 14 को, 3 का होगा 15 को, 4 का होगा 16 को, 17 को, इस तरीके से जो है वो आपके एग्जाम हो सकते हैं, जिसके बारे में आपको पेपर के 10 दिन पहले बता दिया जाएगा और 4 दिन पहले आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी जितने बच्चे हैं वो अपनी अपनी जो आरआरबी की वेबसाइट है उस पर जाकर लॉगिन कर सकते हैं। अपने जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, डेट ऑफ बर्थ है, जब आप वो एंटर करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि आप क्वालिफाई किए हैं या फिर नहीं किए। साथ में आपको पेपर और आंसर की भी वहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो कुछ इस तरीके का यहाँ पर दिया गया है। अब मैं आपको यहाँ पर एक और दिखा देता हूँ, जैसे हम आरआरबी मुजफ्फरपुर की वेबसाइट ओपन करते हैं तो आपका जो एग्जाम का जो रिजल्ट आया वो देखिए किस तरीके से आया। यहाँ पर साइड में आप देखेंगे तो देख सकते हैं ये पहला नोटिस दिया जिसमें लेवल टू का पोस्ट के लिए जो है वो जो कैंडिडेट क्वालिफाई क्वालिफाई किए हैं उनका यहाँ पर दिया है। फिर यहाँ पर यदि हम बात करते हैं आगे बढ़ते हैं तो लेवल थ्री का जो यहाँ पर रिजल्ट है वो अलग बताया गया है, लेवल सिक्स का अलग बताया गया है, फोर का, फाइव का अलग बताया गया है। तो जैसे ही आप इनको ओपन करोगे तो आप जब ओपन करते हो तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सबका अलग अलग रिजल्ट यहाँ पर आया है। साथ में पूरा दिया है कि कितने बच्चों को यहाँ पर सिलेक्ट किया गया है। बाकी आपको वेबसाइट ओपन करके नोटिस देखकर जो है वो सारी जानकारी मिल जाएगी। तो आपको यहाँ पर मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी कैसे आपको जानकारी मिलेगी। साथ में यदि आपको अभी भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। साथ में बता दूं कि बहुत जल्दी CBT-2 exam के लिए और रेलवे ग्रुप डी के लिए यहाँ पर आपके लिए वीडियोस आने वाले हैं। साथ ही आपको ये वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं और आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, अलग अलग जीके के जो वीडियोज़ हैं वो आपको चैनल पर मिल जाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब जो है वो जरूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you very much, take care, जय हिंद।